Hi friends, welcome है हमारे GS India YouTube channels पे। आर्मी में महिला भर्ती की वैकेंसी आई हुई है, वो भी महिला police की। इसके बारे में हम डिटेल से जानकारी लेंगे इस पे और बताएंगे सारी बातें। महिला police के लिए क्या ज़रूरी होता है, क्या क्वालिफिकेशन है और कैसी क्या रेस होती है यहाँ पर, हम आपको सारी डिटेल इस पे देंगे इस वीडियो पे। चलिए स्टार्ट करते हैं हम। Enrolment of the soldier general duty, ये पद का नाम है, इसको वुमेन मिलिट्री police भी कहते हैं। वुमेन मिलिट्री police, आर्मी में महिला police भर्ती, ठीक है। इसके लिए एप्लीकेशन ऑनलाइन इनवाइटेड किए गए। इसमें जो वैकेंसी है टोटल वो निन्यानवे है, निन्यानवे वैकेंसियाँ दी गई हैं। इस पे जो फॉर्म ऑनलाइन होंगे वो सत्ताईस जुलाई से इकतीस अगस्त दो हज़ार बीस तक, इकतीस अगस्त दो हज़ार बीस तक फॉर्म ऑनलाइन किए जाएंगे। और जो इसमें एडमिट कार्ड भेजा जाएगा, admit card for the rally will be sent through registered email. आपको क्या करना है, अपना ईमेल देना होगा, जो आपकी चालू हालत में ईमेल हो, आपको पासवर्ड भी उसका पता हो, तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको अपनी ईमेल देनी पड़ेगी, क्योंकि एडमिट कार्ड जो आएगा वो ईमेल पे भेजा जाएगा, आपकी ई कार्ड भेजा जाएगा, आपको उसको डाउनलोड करके आपको उसको निकलवाना पड़ेगा, ठीक है। वही कार्ड आपको लेके जाना पड़ेगा, ठीक है। आपको ईमेल अपनी देनी है और ईमेल में ही एडमिट कार्ड भेजा जाएगा, ठीक है। ये ऑफलाइन एडमिट कार्ड नहीं जाएगा बाई डाक के द्वारा, ठीक है। आपको ध्यान रखना है, आप अपनी ईमेल अच्छी दें और मोबाइल नंबर अपना ही दें, ठीक है। और इस पर सेंटर जो दिए गए हैं, अम्बाला, लखनऊ, jabalpur, बेंगलुरु और श्रीलंग शिलोंग में ये सेंटर दिए गए हैं। One two three four five, five centre हैं पूरे India से इस पर। और जो भर्ती की वैकेंसियाँ हैं वो निन्यानवे वैकेंसियाँ दी गई हैं। और इसमें क्या ज़रूरत पड़ेगी आपको, इसमें जो आपकी एज होगी वो साढ़े सत्रह से इक्कीस साल, साढ़े सत्रह से इक्कीस साल आपकी एज होना चाहिए, इसके बीच में होना चाहिए, बिटवीन। अब डेट ऑफ बर्थ आप इस पर मैच कर लेना। अगर आप एक अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे से एक अप्रैल दो हज़ार तीन के बीच में, बीच वाली डेट आ रही है, तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। या आप पहले के हैं या बाद के हैं तो आप इसके लिए एलिजिबल नहीं हैं। इसका मतलब है एक अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे से निन्यानवे से आप चलेंगे और दो हज़ार तीन के बीच वाली जो डेट होगी, अगर आपका डेट ऑफ बर्थ इसमें पड़ता है, मतलब उन्नीस मतलब दो हज़ार पड़ेगा, दो हज़ार एक, दो हज़ार दो और दो हज़ार तीन में, मतलब एक अप्रैल से पहले पड़ेगी डेट, तो आप इसके लिए क्या है, एलिजिबल हैं। और आप इस पर अपनी एज की जो गणना करेंगे, वो जब आप गणना करेंगे इस पर लास्ट डेट से इसकी, तो वो साढ़े सत्रह से इक्कीस के बीच में होनी चाहिए। साढ़े सत्रह से साढ़े सत्रह साल से इक्कीस के बीच में आपकी अगर एज होगी तो आप इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल हैं। ये खासकर वैकेंसी गर्ल्स के लिए है, ध्यान रहे इसके लिए आपको, ये वैकेंसी सिर्फ गर्ल्स के लिए है। और ये वैकेंसी का जर्न सोल्जर जनरल ड्यूटी, इसका मतलब है वुमेन मिलिट्री police. ये वैकेंसी पहले नहीं आती थी, ये पिछले साल से चालू की गई वैकेंसी। और इसकी जो रनिंग भी होती है वो लखनऊ में होती है, ए एम सी में, ठीक है।
और जो भी ये सेंटर दिए गए हैं ऊपर, इनमें ये किया जाता है। मैं लेकिन खासकर मैं लखनऊ के लिए बता रहा हूँ, इसकी जो भर्ती लखनऊ में होती है वो खा खासकर गर्ल्स के लिए होती है। इसमें जो हाइट होती है वो एक सौ बावन सेंटीमीटर होती है और हाइट के अनुसार आपका वेट होना चाहिए, हाइट के अनुसार आपका वेट होना चाहिए। वैसे बहरहाल चेस्ट के लिए कोई कुछ होता नहीं है कि आपका चेस्ट लिया जाएगा, लेकिन आर्मी में क्या है आपके लिए, महिला police के लिए आपको पाँच सेंटीमीटर आपका जितना भी चेस्ट होगा आपको पाँच सेंटीमीटर आपको अपना चेस्ट चेस्ट फुलाना होगा, एक्सपेंस करना होगा, एक्सपेंशन करना होगा। पाँच सेंटीमीटर आपकी क्षमता हो कि आप अपने चेस्ट को फुला सके, जितना भी हो, उसमें ज़रूरी नहीं है आपका कोई मिनिमम रेशियो नहीं है इस पर, आपका जितना भी चेस्ट होगा आप उसी हिसाब से आप क्या करेंगे इस पर आप पाँच सेंटीमीटर कम से कम आप इसको फुला सकें, ठीक है, एक्सपेंस एक्सपेंशन कर सकें आप इसका। एजुकेशन क्या मांगे, हाई स्कूल आपका पास होना चाहिए, हाई स्कूल आपका पास होना चाहिए, कम से कम आपको पैंतालीस प्रतिशत मार्क्स से पास होना चाहिए। और जो इस पर एस सी एस टी के लिए है वो थर्टी थ्री परसेंट है, ठीक है। ओ बी सी जनरल के लिए आपको पैंतालीस प्रतिशत मार्क्स से पास होना चाहिए महिलाओं के लिए, ठीक है। तो ये आपको जब आप इसके लिए एलिजिबल होंगे तो आप ये फॉर्म अप्लाई करें, ओके। चलिए और इसके बारे में जान लेते हैं, फिजिकल फिटनेस क्या होगी इसके बारे में। इस पर दिया गया है आपकी जो रनिंग होगी वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर, इसका मतलब एक मतलब एक किलोमीटर और छह सौ मीटर, मतलब सोलह सौ मीटर आपको रनिंग करना पड़ेगा। अगर आप लखनऊ में रहेंगे तो आपको ए एम सी में करना पड़ेगा, टू टी टी पी इसकी रनिंग होगी, ठीक है। और इस पर लॉन्ग जंप होगी और हाई जंप भी होगी, तीन फीट ये दस फीट के लिए, need to quality qualify qualifying के लिए ज़रूरी होगा ये सब। और इसमें जो रेस करनी होगी आपकी, वो रेस किस रेशियो पर होगी, वो होगी सात मिनट तीस सेकेंड ग्रुप ए के लिए, और ग्रुप बी के लिए जो होगा दूसरा ग्रुप होगा आठ मिनट आठ मिनट में होगा उसके लिए, ठीक है। ग्रुप सेकंड के लिए ये होगी। और जो हिली वाले एरिया से लोग आएंगे उनके लिए ये दिया गया, आप उसको पढ़ लें थोड़ा नोटिफिकेशन को पास करके। और जिनके लिए इस पर छूट दी जाएगी, रिलैक्सेशन है फिजिकल स्टैंडर्ड में उनको छूट दी जाएगी। डॉटर ऑफ सर्विस, जो लोग नौकरी कर रहे हैं या एक्स सर्विसमैन है उनके लिए इस पर स्पेशल छूट है, या जिनके हस्बैंड मान लो कि किसी युद्ध में शहीद हो गए उनके लिए इस पर छूट दी जाएगी। हाइट में उनको दो सेंटीमीटर की छूट होगी, वेट में उनको टू के जी की छूट दी जाएगी, इस पर रिलैक्सेशन दिया जाएगा एक्स एक्स सर्विसमैन के बेटे के लिए, ठीक है, या उनके जो भी बच्चे हैं उनको दिया जाएगा। आप इसको थोड़ा पढ़ लें। वीडियो के लिए, डे पर्सन के लिए क्या है, स्पोर्ट पर्सन के लिए कितना है, ये सारा रेशियो दिया गया है। उनको हाइट पे कितना दिया जाएगा, दो दो परसेंट सभी के लिए है, और वेट पे कितना है, यहाँ तक दो दो है। और स्पोर्ट पर्सन के लिए स्पेशली कितना होगा, उसको वेट में वेट में जो कमी होगी कितनी छूट होगी, पाँच किलो की छूट दी जाएगी, पाँच के जी की।
और चार सेंटीमीटर की जो छूट दी जाएगी वो इन राज्यों से आ रहे होंगे लोग जिनको चार सेंटीमीटर की हाइट में छूट दी जाएगी। वो सिक्किम है, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश है, मणिपुर है, त्रिपुरा है, मिजोरम, मेघालय, आसाम के लिए, गोरखास हैं, गढ़वालीज हैं, इनको क्या होगा, चार सेंटीमीटर की इनकी हाइट में छूट दी जाएगी, जो भी हाइट है लड़कियों को। मेडिकल में आपको क्या होना है, आप फुली रूप से फिट हों, ज़्यादा अच्छा है आपके लिए। और इस पर आपको अनफिट तब किया जाएगा अगर आप मैस्कुलिन है, मतलब आप पुरुष हैं, आपने महिला समझ के महिला के रूप में आपने फॉर्म डाला या आप मेडिकल करते समय आप ऐसा पाया गया कि आप पुरुष निकले तो आपको क्या किया जाएगा, अनफिट कर दिया जाएगा, ठीक है। इस हालात में आप फॉर्म ना डालें। ये दिया गया आप प्रेगनेंसी के बारे में आप पढ़ लेना इसको वीडियो को पॉज करके, क्या क्या इस पर मेडिकल फिटनेस से ज़रूरी होगा, क्या क्या चीज़ें स्पेशल बातें हम बता देते हैं आपको, क्या क्या मार्क्स मिलेंगे आपके लिए। बोनस मार्क्स जो मिलेंगे डॉटर ऑफ सर्विसमैन, अगर आप डॉटर ऑफ एक्स सर्विसमैन है, डॉटर ऑफ सर्विस हैं और daughter of the war widow, मतलब आपके हस्बैंड का मतलब शहीद हो चुके हैं किसी वार पे, तो उस पर आपको कितने मार्क्स मिलेंगे, बीस मार्क्स दिए जाएंगे, ट्वेंटी मार्क्स मिलेंगे। Widow of defence person who have died in the die in harness, आपका आपके हस्बैंड या आपके पापा कर्तव्य का पालन करते हुए मतलब शहीद हो गए तो आपको उसमें भी बीस मार्क्स दिए जाएंगे। और एन सी सी के जो सर्टिफिकेट होते हैं उनके लिए जो मार्क्स है वो दिए जाएंगे। N C C A certificate, A level का जो सर्टिफिकेट है उसके लिए पाँच मार्क्स होंगे, बी लेवल का जो सर्टिफिकेट होगा उसके लिए दस मार्क्स होंगे। ए लेवल के सर्टिफिकेट के लिए एन सी सी का जो होता है उसमें पाँच मार्क्स की छूट दी जाएगी। एन सी सी में बी लेवल का सर्टिफिकेट होगा, अगर है तब ठीक है, नहीं है तो कोई ज़रूरी नहीं, आप फॉर्म फिर भी अप्लाई कर सकते हैं। और सी लेवल के सर्टिफिकेट में क्या होगा आपका, एग्जेम्प्टेड फ्रॉम सी सी, ये क्या है, कॉमन एंट्रेंस टेस्ट में जो आपका रिटन टेस्ट होगा, आज जब आप रेस निकाल लेंगे, मेडिकल फिट होंगे, मेडिकल फिट होने के बाद क्या होगा, आपको एक डेट बताई जाएगी एग्जाम के लिए कि आपका एग्जाम कब होगा और कहाँ होगा, वहीं बता दिया जाता है जब आप रेस और मेडिकल फिट होते हैं, ठीक है। चलिए आगे पढ़ लेते हैं इसके बारे में और क्या दिया है। स्पोर्ट्स पर्सन के लिए क्या छूट होगी, अगर वो इंडिया लेवल इंटरनेशनल लेवल का है तो उसको बीस मार्क्स की मतलब छूट मिलेगी, कि बीस मार्क्स एक्स्ट्रा मिलेगी किसमें, एग्जाम में उसको, ठीक है। और अगर आप स्टेट लेवल या सीनियर या जूनियर है, स्पोर्ट्स पर्सन है, तो आपको पंद्रह मार्क्स दिए जाएंगे अलग से, ठीक है। ये इस national sport federation of the respective sports are the recognised by the ministry of the youth affairs, मतलब इस अथॉरिटी से आपके पास होना चाहिए स्पोर्ट्स पर्सन का सर्टिफिकेट। और आप अगर कॉलेज या यूनिवर्सिटी स्तर के हैं खिलाड़ी, स्पोर्ट्स पर्सन है, आपको सर्टिफिकेट जो प्रोवाइड कराया गया है वो यूनिवर्सिटी से प्रोवाइड होता है, ठीक है। इंटर यूनिवर्सिटी स्पोर्ट्स बोर्ड्स के द्वारा आपको सर्टिफिकेट प्राप्त होगा, प्राप्त हुआ होगा, आपके पास होगा, तो आपको दस नंबर की छूट मिलेगी, दस मार्क्स की। और फिर आप अगर state at national level in the Khelo India games में आपने पार्टिसिपेट किया, आपके पास अगर वो सर्टिफिकेट होगा इस अथॉरिटी से national sport federation of the respective, तो आपको दस नंबर मिलेंगे, दस मार्क्स एक्स्ट्रा दिए जाएंगे।
डिस्ट्रिक्ट लेवल के आप अगर होंगे स्टेट में और मेडल इन the individual, आपको कोई भी मेडल आप वहाँ तक पहुँचे तो आपको पाँच नंबर की छूट मिलेगी। आपको respective state sport federation as recognised by state और स्पोर्ट मिनिस्ट्री से आपके पास अगर सर्टिफिकेट होगा स्पोर्ट का, आपको पाँच नंबर मिलेंगे एक्स्ट्रा, ठीक है। अगर आप स्कूल लेवल के हैं और वो स्कूल लेवल का certificate all India school level federation से आपको सर्टिफिकेट प्राप्त है तो आपको पाँच नंबर मिलेंगे, मार्क्स एक्स्ट्रा मिलेंगे। Note, only one relaxation can be availed. आप जो ऊपर बताया गया कि आप इंटरनेशनल या स्टेट लेवल या इंडिया लेवल, जिस लेवल के आप खिलाड़ी हैं तो आपको एक ही छूट दी जाएगी, आप कोई भी छूट ले सकते हैं, ठीक है, आपको एक ही छूट दी जाएगी। और आपको क्या ध्यान रखना है इस पर वो मैं बता देता हूँ आपको। मेरे मेरे जो प्रिपरेशन होगी रैली, इसमें रैली भर्ती होगी, आपको पहले इस पर रनिंग क्रॉस करनी होती है आपको, ठीक है। Rally are held six different location, जो सेंटर दिए जाएंगे आपको उन्हीं सेंटर में आपको जाना होगा जो आपके होम टाउन के पास पड़ेगा। ये आप जो प्रेफर करेंगे फॉर्म ऑनलाइन भराते समय, फिल करते समय, उसी सेंटर में आपकी ये रेस होती है, ठीक है, महिला रेस होती है। वहाँ पर आपको पूरी फुल सिक्योरिटी मिलेगी आपको, और वहाँ पर वुमेंस मिलेंगे और सारी व्यवस्था होगी आपके लिए, ठीक है। एडमिट कार्ड जो होगा वो जो आपके ईमेल आईडी पे भेजा जाएगा, आप उसको प्रिंट करा के, अच्छा प्रिंटर होना चाहिए, मतलब गुड क्वालिटी का आपके पास जो एडमिट कार्ड होगा वो होना चाहिए, ताकि आप ऐसा वैसा एडमिट कार्ड लेके नहीं जाए। आपकी फ़ोटो और एडमिट कार्ड में जो एड्रेस लिखा है आपका एड्रेस वो क्लियर होना चाहिए, ओके। आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेके जाना, ये भी आप ध्यान रखें, क्योंकि बहुत से लोग यहाँ से वापस किए जाते हैं एम सी लखनऊ से, ठीक है। आपको ध्यान रखना है, आपको क्या करना है, ओरिजिनल सारे डॉक्यूमेंट लेके जाने हैं। आपका निवास प्रमाण पत्र, जात प्रमाण पत्र और हाई स्कूल, इंटर, ग्रेजुएशन जो भी आपने कर रखा है, जितना भी पढ़ाई किया है आपने, सारा मार्कशीट आपको लेके जाना है, मार्कशीट ओरिजिनल, और उसका जो डेट ऑफ सर्टिफिकेट होता है वो भी, और कटर सर्टिफिकेट, और आपको क्या करना है, अटेस्टेड फोटोग्राफ कुछ, और बीस बीस फोटो कॉपी अलग से लेके जानी है अलग से, ठीक है। क्योंकि वहाँ पर क्या होता है, अगर आपका सिलेक्शन बाय the way होता है, अगर आप वहाँ सिलेक्ट होते हैं तो आपके लिए बाहर बाहर जाने का मौका नहीं दिया जाता, नहीं फिर अगर आपके पास नहीं होता तो आपको वहाँ से डिसमिस करने का चांस होता है, निन्यानवे परसेंट आपको वहाँ से भगा दिया जाएगा। इसलिए पहले से ही पूरी तैयारी करके आप जाएँ। फोटोग्राफ ट्वेंटी कॉपी जो भी अनअटेस्टेड, अटेस्टेड नहीं होनी चाहिए, बीस कॉपी आपको ले जानी चाहिए मार्कशीट की और जात प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र, ये जो भी आएगा, कास्ट सर्टिफिकेट, रेजिडेंस सर्टिफिकेट, इनके लिए आपको डोमिसाइल सर्टिफिकेट जो भी होंगे आपको इनकी बीस कॉपी अटेस्टेड नहीं, विदाउट अटेस्टेड लेके जाना है आपको, ठीक है। और अपनी अच्छी गुड क्वालिटी में होनी चाहिए, फोटो भी आप अपनी लेके जाएँ।
और education certificate, education certificate with marksheet original for the all education educational certification achieved by the candidate, matric, intermediate, graduation, आपने जो भी कर रखा है, जिस भी यूनिवर्सिटी से किया है उसका ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेके जाएंगे और फोटो कॉपी भी लेके जाएंगे और एक एक दो दो कॉपी अटेस्टेड भी लेके जाएंगे और ट्वेंटी कॉपी ऐसी लेके जाएंगे जो विदाउट अटेस्टेड होंगी। आपको इतना लेके जाना है, क्योंकि अगर ये सब आप नहीं लेके जाएंगे, बाय the way आपका सिलेक्शन होता है तो आपकी वहाँ से क्या होगा, आपको रिजेक्ट कर दिया जाएगा, ठीक है। मोस्टली क्या होता है, बच्चों को टाइम नहीं दिया जाता, क्योंकि मैंने बहुत से बच्चों को देखा है वहाँ टाइम नहीं दिया जाएगा। और इस पर जो मेरिट बनती है वो मार्कशीट के आधार पर बनती है। हाई स्कूल में आपने नंबर कितने पाए हैं, किस आधार पे पाए हैं, आपकी एज कितनी है, एज प्रेफरेंस दिया जाता है इस पर। अगर मान लो कि दो बच्चों के तीन तीन सौ रुपये मतलब तीन तीन सौ मार्क्स हैं, तो इसमें क्या होगा, जिसकी एज मान लो एक ही एक कैंडिडेट का कैंडिडेट ए है, एक तीन सौ मार्क्स है मान लो उसके तीन सौ मार्क्स हैं और उसकी डेट ऑफ बर्थ नाइन मान लो कि दो हज़ार दो है और एक की डेट ऑफ बर्थ मान लो दो हज़ार तीन है, तो इस पर क्या होगा, अगर सेम नंबर होंगे तो उस व्यक्ति को इस पर उस गर्ल्स को प्रेफरेंस दिया जाएगा जिस गर्ल्स ने एज ज़्यादा होगी जिसकी। मान लो कि दो हज़ार दो वालों को इस पर प्रेफरेंस किया जाएगा, दो हज़ार तीन वाले को इस पर लिया नहीं जाएगा। आप ये मत सोचें कि यहाँ पर घूस चल रही, यहाँ घूस वूस नहीं चलती, इस पर किसी प्रकार का कोई ब्राइब नहीं होता। आप अपनी तैयारी करके आएँ और रेस निकालें, इस पर बहुत ही फेयर काम होता है आपके लिए और अच्छी जॉब है ये। आपको इस पर डोमिसाइल सर्टिफिकेट आप जान चुके हैं, डोमिसाइल डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट से या तहसीलदार से आपका जारी किया जाता है। आप तहसील लेवल पे आपको उसको लेके आना है। और ये ई वी एस के लिए, ओ बी सी के लिए, इनके लिए आपको लाना होता है कास्ट सर्टिफिकेट, वो तहसीलदार या डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट से आपको आ, मिलता है। आप इसको जानते होंगे, आपने भर्ती पहले भी देखी हो। रिलीजियस सर्टिफिकेट, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई आप जो भी हैं वो सर्टिफिकेट इस पर लिखा है religious certificate issued by the tehsildar D M if religious as the Hindu is not mention in the caste certificate. Caste certificate पे आपको ये मेंशन नहीं करना है, ठीक है। करेक्टर सर्टिफिकेट भी आपको लेके जाना है, कहीं से भी हो आपका स्कूल कॉलेज प्रिंसिपल सरपंच किसी के भी द्वारा हो आपको वो लेके जाना है। अगर आपके पास एन सी सी लेवल का सर्टिफिकेट हो, A level B level C level, तो आपको वो भी लेके जाना है, ठीक है। आपको बता दिए क्या मार्क्स मिलेंगे आपको एग्जाम में। अगर सी लेवल का है तो आपको एग्जाम्स में छूट दी जाएगी, एग्जाम्स में अगर आपके नंबर कम आते हैं तो आपको एग्जाम में नंबर दिए जाते हैं, शायद तीन या पाँच नंबर ज़्यादा दिए जाते हैं आपको। आपका रिलेशन सर्टिफिकेट जो भी हो या आपके मम्मी पापा एक्स सर्विसमैन जो भी हैं उनका आपको रिलेशन सर्टिफिकेट बनता है, आप वो भी लेके जाएंगे वहाँ पर। आपको ये सारी चीज़ें ध्यान देनी है।
कोई भी आप सर्टिफिकेट ऐसा नहीं छोड़ेंगे जो आपको लेके नहीं जाना, सारे सर्टिफिकेट आपको वहाँ पर लेके जाने हैं, आपको सारे सर्टिफिकेट लेके वहाँ उपस्थित। और इस पर आप लोग ध्यान दें कि आपको इस पर क्या करना होगा, आपके पास जो बैंक की कॉपी होगी, सिंगल बैंक अकाउंट होगा, पैन कार्ड, आधार कार्ड, जो भी है आपके पास आईडी कार्ड, वो भी एटलीस्ट एक या दो होने ही चाहिए ओरिजिनल, और फोटो कॉपी भी होनी चाहिए, आपको वो लेके जाना ही होगा वहाँ पर। ओके, मैं आपको फिर से इस पर बताना चाहता हूँ कि ये जो भर्ती है इसकी जो प्रारंभिक डेट है, जो जब फॉर्म ऑनलाइन स्टार्ट होंगे सत्ताईस जुलाई से, और रजिस्ट्रेशन की लास्ट डेट है इकतीस अगस्त। आप इससे पहले फॉर्म को अप्लाई कर दें। एग्जाम डेट अभी नहीं दी गई है, ये है कि दो महीने बाद या डेढ़ दो महीने बाद इसकी एग्जाम डेट आ जाती है। आप रेस की तैयारी करते रहें क्योंकि रेस इस पर मेन होती है, ठीक है, रेस मेन होती है, फिर इसके बाद बाद में मेरिट लगती है। हाई स्कूल के नंबर के हिसाब से आपको इस पर मेरिट लगती है, ठीक है। और इसको कैंडिडेट के लिए जो जनरल या ओ बी सी या एस सी एस टी, उस पर कोई फीस नहीं देना, फीस इस पर जीरो है, कोई फीस नहीं, आपको केवल फॉर्म ऑनलाइन करना है या अप्लाई कराना है। इस पर ईमेल आईडी या मोबाइल नंबर, ये दोनों चीज़ें आप अपनी दें और अच्छे से फिल करें, क्योंकि जो एडमिट कार्ड भेजा जाएगा वो ईमेल आईडी पे भेजा जाएगा आपको, और मोबाइल नंबर पे आपके मैसेज भी प्राप्त होगा। आपको अपनी ईमेल आईडी से एडमिट कार्ड निकलवाना होगा, ठीक है। और ये ऑफलाइन एडमिट कार्ड नहीं आएगा, आपकी ईमेल पे दिया जाएगा। आप इन बातों को ध्यान रखें। इस पर जो मिनिमम एज है साढ़े सत्रह साल है, मैक्सिमम एज इक्कीस साल। आपकी जो एज है वो साढ़े सत्रह से इक्कीस साल के बीच में होनी चाहिए, अर्थात वो आप कब पैदा हुए हो, आपकी डेट ऑफ बर्थ हो एक दस उन्नीस सौ निन्यानवे से एक चार दो हज़ार तीन के बीच में होनी चाहिए। और जो एज के लिए रिलैक्सेशन है वो आप देख सकते हैं, मैंने नोटिफिकेशन में पूरा बता दिया है, फिर से आप वीडियो को पॉज करके आप देख सकते हैं। और जो इस पर एलिजिबिलिटी है, क्या पास मांगा है, हाई स्कूल पास होना चाहिए पैंतालीस प्रतिशत मार्क्स से कम से कम। आपके ज़्यादा होंगे मार्क्स तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि जो मेरिट बनेगी वो नंबर के आधार पर बनेगी, ठीक है। और हाई स्कूल आपको वर्जन, और जब आप रैली पे जहाँ जाएंगे तो आपको सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेके जाना ही है, तभी आपको वहाँ प्रवेश मिलेगा। और ओरिजिनल I card लेके जाना है अपना, हो सके तो बैंक पासबुक भी आप ओरिजिनल लेके जाएँ अपनी, और आधार कार्ड, वोटर आईडी कुछ भी हो आपको ओरिजिनल लेके जाना, तभी आप। और ओरिजिनल आपको जो ई कार्ड भेजा जाएगा, एडमिट कार्ड भेजा जाएगा ईमेल पे, आपको वो भी लेके जाना और अपनी फ़ोटो लेके जाना है आपको, और अटेस्टेड फ़ोटो कॉपी एक दो प्रति लेके जाना, और बीस प्रतियाँ, बीस फोटो कॉपी ऐसे लेके जाना जो अटेस्टेड ना हो। आपको हाई स्कूल, इंटर, ग्रेजुएशन आपने जितनी पढ़ाई की हो, आप अगर हाई स्कूल तक पढ़े हैं तो ठीक है चलेगा, इंटर तक है तब भी चलेगा, ग्रेजुएशन है तो आप लेके जाएंगे सारी। हाई स्कूल आप मान लो इंटर तक आपने पढ़ाई की है तो आप इंटर तक मात्र लेके जाएंगे, ठीक है।
तो इंटर की ओरिजिनल मार्कशीट लेके जाएं, ओरिजिनल ज़रूर लेके जाएं, क्योंकि इसकी वजह से बहुत से लोगों को वापस कर दिया जाता है, क्योंकि बहुत से क्या होते हैं केवल फोटो कॉपी जिरॉक्स ही लेके पहुंच जाते हैं। आप ओरिजिनल सारे डॉक्यूमेंट लेके जाएंगे। इस पर जो टोटल वैकेंसियाँ दी गई नाइन्टी नाइन है और ये महिलाओं के लिए बहुत ही सुनहरा अवसर है। ये महिला police भर्ती, वुमेन मिलिट्री police, ये डिपार्टमेंट का नाम है। पोस्ट नेम है soldier general duty. Total post कितनी दी गई है, नाइन्टी नाइन है इस पर, ठीक है। टोटल पोस्ट नाइन्टी नाइन है इस पर। फिजिकल एलिजिबिलिटी क्या मैं दोबारा बता रहा हूँ आपको। हाइट इसमें एक बावन सेंटीमीटर है, एक सौ बावन सेंटीमीटर। आपको अपनी हाइट को कहीं से भी मेजर करवा लें, फिर आप फॉर्म के लिए अप्लाई करें, ज़रूर चांस लें इसका। जो इस पर रनिंग है ग्रुप ए के लिए वो सोलह सौ मीटर की होगी, सोलह सौ मीटर की, ठीक है। इसका मतलब डेढ़ किलोमीटर या सोलह सौ मीटर लगभग। सात मिनट तीस सेकेंड टाइम दिया जाएगा, सात मिनट तीस सेकेंड आपको टाइम दिया जाएगा। फर्स्ट स्टेज आपका यही होगा रनिंग के लिए। बहरहाल ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम नहीं होती, ज़्यादा लड़कियां नहीं होती, आप अच्छे से क्रॉस कर सकते हैं अगर आपने रनिंग की तैयारी की है। और ये पोस्ट बहुत ही अच्छी पोस्ट होती है। और जो सेकंड ग्रुप होगा, जो दूसरा ग्रुप दौड़ेगा, फर्स्ट ग्रुप के लिए सात मिनट तीस सेकंड है, जो सेकंड ग्रुप दौड़ेगा उसके लिए आठ मिनट दिया गया टाइमिंग, तीस सेकंड बढ़ा दिया गया है, ठीक है, क्योंकि क्या होती है धूप हो जाती है, इस वजह से ये टाइमिंग बढ़ाया गया। सेकंड ग्रुप के लिए दौड़ उतनी ही रहेगी सोलह सौ मीटर, लेकिन टाइम इसमें क्या है आठ मिनट बढ़ा दिया गया है, ठीक है। और लॉन्ग जंप जो होगी वो दस फीट की होगी, जो हाई जंप होगी वो तीन फीट की होगी। एग्जाम सेंटर हमने बता दिए हैं। उत्तर प्रदेश और दिल्ली के लोग ज़्यादातर लखनऊ के लिए फिलअप करते हैं। लखनऊ, बेंगलोर, शिलोंग, अम्बाला, jabalpur, यही पांच सेंटर दिए गए हैं। आपको ऑनलाइन अप्लाई कर देना है, ठीक है। अगर आप इससे महिला police से जुड़ी हुई, आर्मी से जुड़ी हुई कोई भी जानकारी चाहते हैं, जो भी भर्ती आती है हम आपको अपडेट करते रहेंगे। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं, और कोई भी जानकारी चाहते हैं किसी वैकेंसी के लिए आर्मी से रिलेटेड तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, हम आपको आप तक ज़रूर जानकारी पहुँचाएँगे और हम आपको जानकारी पहुँचाते रहते हैं, ठीक है। Okay, thank you.